हेलो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि कैसे आप अपने कंप्यूटर की फ़ाइल या फोल्डर को लॉक कर सकते हैं। लॉक करने के बाद आप अपनी फ़ाइल को या फोल्डर को सिक्योर भी कर सकते हैं। साथ में आप फ़ाइल फोल्डर को हाइड कैसे करेंगे, सब कुछ जानकारी आपको इस वीडियो में मिलने वाली है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको तीन तरीके बताने वाला हूँ कि कैसे आप अपनी फ़ाइल या फोल्डर को लॉक करेंगे। इन तीनों तरीकों का यूज आप विंडो एट, टेन और इलेवन पर आसानी से कर सकते हैं। चलिए दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। साथ में दोस्तों, आप चैनल पर फर्स्ट टाइम आए, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। तो फोल्डर और फाइल को लॉक करने के लिए पहला तरीका जो मैं बताने वाला हूँ, सबसे सिंपल तरीका है। इसके लिए आपको कुछ नहीं करना है। इसके लिए जो भी फाइल आप फोल्डर को लॉक करना है उसके लिए आपको करना क्या है, तो देखिए मेरे पास एक फाइल है शेयरिंग फोल्डर के नाम से। इस फोल्डर को मुझे लॉक करना है। लॉक करने के लिए आपको करना क्या है, इस पर राइट क्लिक करना है। जैसे आप इस पर राइट क्लिक करेंगे, राइट क्लिक करने के बाद आपको जाना है प्रॉपर्टीज़ के अंदर। प्रॉपर्टी में जाना है आपको सिक्योरिटी टैब के अंदर। यहाँ पे देखिए आपको जाना है एडमिनिस्ट्रेटर के ऑप्शन पे। एडमिनिस्ट्रेटर के ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद आपको एडिट के ऑप्शन पे क्लिक करना है। दोबारा से आपको एडमिनिस्ट्रेटर के ऑप्शन पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद देखिए आपको यहाँ पे जितनी भी परमिशन दिखा रही होगी, डिनाई की हो रही होगी, उनको आपको टिक कर देना है। यानी फुल एक्सेस कंट्रोल आपको जितने भी आपके यहाँ पे ऑप्शन है सबको आपको यहाँ पे ऑन कर लेना है और फिर अप्लाई के ऑप्शन पर क्लिक करके येस करना है, फिर ओके कर देना है और दोबारा आपको ओके करना है। ओके करने के बाद जैसे आप इस फाइल को ओपन करेंगे तो यहाँ पे देखिए आपको कंटिन्यू करने के बाद भी आपकी ये फाइल ओपन नहीं होगी। अगर कोई पर्सन एक्स्ट्रा यहाँ पे आके इस फाइल को ओपन करने की कोशिश करता है तो ओपन नहीं होगी, या फिर इसे रीनेम करेगा तो रीनेम भी नहीं होगा इस फाइल का नेम, इसको डिलीट करने की कोशिश करेगा तो ये फाइल यहाँ पे डिलीट भी नहीं होगी। तो इस तरीके से आप फर्स्ट तरीके में आप अपने फाइल को लॉक कर सकते हैं। कोई आपकी फाइल को यहाँ पे एक्सेस नहीं कर सकता है, ना ही डिलीट कर सकता है फाइल को, और ना ही फाइल फोल्डर का नेम चेंज कर सकते हैं। अब अगर आपको ये फाइल ओपन करनी है तो कैसे करनी है, सेम तरीके से आप प्रॉपर्टीज के ऑप्शन में जाएंगे, सिक्योरिटी टैब के ऑप्शन में जाएंगे, या फिर आप उस फाइल को ओपन करते हैं तो सेटिंग के ऑप्शन में जाते हैं। तो यहाँ पे सिक्योरिटी टैब पे आप आ जाएंगे। यहाँ पे आपको एडमिनिस्ट्रेटर के ऑप्शन में जाना है, एडिट के ऑप्शन पे क्लिक करना है। एडिट के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद दोबारा एडमिनिस्ट्रेटर ऑप्शन में जाना है। यहाँ पे देखिए आपको जितनी भी परमिशन आपने यहाँ पे अलाउ की थी उसको आपको दोबारा से अनटिक कर देना है और अप्लाई ओके करके आपको यहाँ पे ओके कर देना है। जैसे आप ओके करने के बाद जैसे दोबारा ओपन करने की कोशिश करते हैं तो देखिए यहाँ पे फाइल ओपन हो जाएगी। तो इस तरीके से आप पहले तरीके से आप अपने फाइल फोल्डर को लॉक कर सकते हैं। लेकिन सिंपल तरीका है, अगर कोई कंप्यूटर को अच्छी तरह से जानता है तो आपकी फाइल को एक्सेस कर सकता है। दूसरा तरीका जो है आपको फाइल folder lock करने का, वो है अपनी फाइल को जिप या रार फाइल बना के इसको लॉक कर देना है। इसके लिए आपकी जो भी फाइल है, जैसे मेरे पास एक फोल्डर है, इसको मैं यहाँ पे लॉक करने वाला हूँ। तो इसके लिए मुझे यहाँ पे राइट क्लिक करना है। राइट क्लिक करने के बाद आपको ऑप्शन मिलता है ऐड टू आर्काइव का ऑप्शन। इस ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद देखिए आपको जाना है जनरल ऑप्शन में। यहाँ पे आपको काफ़ी ऑप्शन मिल जाएंगे, लेकिन आपको यहाँ पे देखिए एडवांस ऑप्शन में जाना है। यहाँ पे एक ऑप्शन मिलता है आपको सेट password. इस ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको जो भी password लगाना है अपने फोल्डर फाइल पर वो यहाँ पे आपको फिल कर लेना है। इसके बाद देखिए शो password पे आप आपका password शो करेगा और आप password को यहाँ पे इनक्रिप्ट भी कर सकते हैं। तो आपका दोनों ऑप्शन है। तो यहाँ पे आप जैसे करना चाहें password शो करना चाहिए शो कर सकते हैं, इनक्रिप्ट करना चाहिए इनक्रिप्ट कर सकते हैं। इसके बाद आपको ओके करना है। ओके करने के बाद देखिए आपको रिटर्न जनरल टैब पे जाना है। जनरल टैब पे जाने के बाद देखिए यहाँ पर आपको अपनी फ़ाइल को यहाँ पे कंप्रेस भी कर सकते हैं, नॉर्मल फास्ट जिस मोड में आप करना चाहते हैं कर सकते हैं।
साथ ही आप यहाँ पे फाइल जो अपनी रार और जिप फाइल फॉर्मेट में भी बना सकते हैं। इसके बाद आपको करना क्या है, देखिए आपको यहाँ पे आर्काइव आपको यहाँ पे फॉर्मेट होंगे, इसमें काफ़ी ऑप्शन मिल जाएंगे यहाँ पे आपको। तो यहाँ पे क्या करना है आपको lock करने के लिए फोल्डर के lock ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है और फिर आपको ओके के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद देखिए यहाँ पे आपकी रार फाइल बन जाएगी। जैसे आप इसको क्लिक करेंगे तो आपसे ये फोल्डर पर यहाँ पे password मांगेगा। जब आप इसमें सही password जो आपने सेलेक्ट किया है वो देंगे, उसके बाद ही आपकी फाइल यहाँ पे ओपन होगी। सही password देने के बाद देखिए फाइल ओपन हो गई है। अगर आपको password इनकरेक्ट रहेगा तो आपका फाइल ओपन नहीं होगी। साथ में आप मेन फाइल को डिलीट भी कर दीजिएगा तो भी मेन फाइल आपकी रार फाइल के अंदर रहेगी। बस मैं यहाँ पे एक प्रॉब्लम ये है, आपका जो यहाँ पे फाइल है बंदा जो भी आपको यहाँ एक्सेस करेगा उसका रीनेम कर सकता है फाइल का, यानी रार फाइल को रीनेम कर सकता है। साथ ही फोल्डर को जो रार फोल्डर हमारा बना है जिसमें password लगा है उसको डिलीट भी कर सकता है। तो यहाँ पे आपका ये इतना कामयाब नहीं है ऑप्शन भी, लेकिन आप सिंपल तरीके से अपनी फाइल को यहाँ पे सिक्योर कर सकते हैं। तीसरा तरीका जो बताने वाला हूँ, इसमें आपका फाइल हाइड भी कर सकते हैं अपनी फाइल को और lock भी कर सकते हैं। इसके लिए आपको अपने गूगल क्रोम को ओपन कर लेना है। गूगल क्रोम को ओपन करने के बाद आप उसमें सर्च करना है फाइल हिप्पो। सर्च करने के बाद जो आपका पहला लिंक आएगा उस पर आपको क्लिक करके इस वेबसाइट पर आ जाना है। इस वेबसाइट का लिंक मैंने नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन दिया है, आप उस पर क्लिक करके वेबसाइट से आ सकते हैं। इसके बाद आपको सर्च ऑप्शन में जाना है, यहाँ पे लिखना है आपको folder lock. जैसे आप folder lock के ऑप्शन पे क्लिक करके सर्च करते हैं तो आपके सामने काफ़ी ऑप्शन आएंगे folder lock के, काफ़ी ऐप्स आपके सामने खुल के ओपन हो जाएंगी। तो आपको कुछ ऐप्स यहाँ पे पेड मिलेगी, कुछ आपकी फ्री मिलेगी। तो आपको यहाँ पे फ्री यूज कर सकते हैं, कुछ पेड भी है आपके यहाँ पे। तो यहाँ पे देखिए स्क्रॉल करने के बाद आपको एक ऐप दिखेगी जो कि हमारी है यहाँ पे एनवी folder lock फ्री। ये आपकी फ्री ऐप है, इसको आप डाउनलोड कर सकते हैं यहाँ से। तो यहाँ से मैं इसको डाउनलोड कर लेता हूँ। डाउनलोड के ऑप्शन क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे इसको डाउनलोड कर लेना है, लेटेस्ट वर्जन है इसका। इस पर क्लिक करके देखिए हमें फ़ाइल मेरी डाउनलोड हो गई है, नीचे आपको शो करेगा। फाइल डाउनलोड हो जाने के बाद इसको मैं ओपन कर लेता हूँ। ओपन करने के बाद देखिए आपके सामने कुछ इस तरीके से इंटरफेस ओपन होगा। यहाँ पे आपको नेक्स्ट ऑप्शन पे क्लिक करना है। नेक्स्ट ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे फाइल का लोकेशन शो करेगा। बाद इंस्टॉल के ऑप्शन पे क्लिक करके आपको फाइल को इंस्टॉल कर लेना है। ये मेरी यहाँ फाइल इंस्टॉल हो रही है, तब तक मैं वेट कर लेता हूँ। फाइल इंस्टॉल होने के बाद आपको ओके के ऑप्शन पे क्लिक करना है। ओके के ऑप्शन पे क्लिक करते ही देखिए यहाँ पे फाइल इंस्टॉल हो गई है। इसके बाद फिनिश के ऑप्शन पे क्लिक करना है। फिनिश के ऑप्शन पे क्लिक करते ही कुछ यहाँ फाइल की इंस्ट्रक्शन ओपन होगी। इसको मैं यहाँ पे क्लोज कर देता हूँ। क्लोज करने के बाद देखिए डेस्कटॉप पे आपको एनवी फाइल फोल्डर के नाम से एक आपको यहाँ पे शॉर्टकट शो हो जाएगा। इसको मैं यहाँ पे ओपन कर लेता हूँ। ओपन करने के बाद देखिए यहाँ पे ये हमारे से मास्टर password सेट करने के लिए बोलता है। तो यहाँ पे आपको मास्टर password यहाँ पे दे देना है, कंफर्म करना है मास्टर password. इसके बाद आपको देखिए ओके जैसा करें क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देखिए ईमेल भी देनी होती है जो कि मैंडेटरी है। तो आपको यहाँ पे वर्किंग ईमेल देनी है ताकि कभी आप password भूल जाए यहाँ पे तो उससे आप फॉरगेट कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पे अपनी ईमेल आईडी दे देता हूँ। ईमेल आईडी देने के बाद मुझे यहाँ पे ओके के ऑप्शन पे क्लिक करना है।
ओके के ऑप्शन में क्लिक करने के बाद आप एनवी फाइल फोल्डर के ऑप्शन पे इसे डैशबोर्ड पे आ जाएंगे। यहाँ पे देखिए आपको लेफ्ट साइड आपको होम, सेटिंग और टूल बार का ऑप्शन मिलेगा। अब देखिए आपको कोई भी फाइल lock करने के लिए आपको क्या करना है, सबसे पहले फाइल सेलेक्ट करना है। तो ऐड के ऑप्शन पे क्लिक करके आपको कोई भी फाइल सेलेक्ट करनी है, इसको lock करना है। तो देखिए मेरे जो डेस्कटॉप पे एक शेयरिंग का फोल्डर है उसको ही मैं lock करने वाला हूँ, हाइड कर सकता हूँ यहाँ से। तो यहाँ पे शेयरिंग का फोल्डर सेलेक्ट करता हूँ और ओपन के ऑप्शन में क्लिक करता हूँ। ओपन के ऑप्शन में क्लिक करते हैं देखिए यहाँ पे हाइड और lock का ऑप्शन अपने ऑटोमेटिकली सेलेक्ट हो गया है, यानी मेरी फाइल यहाँ से हाइड हो गई है। देखिए आपको ऊपर शो रहा होगा तो मेरी फाइल यहाँ से जो फोल्डर है वो lock हो चुका है, यानी वो हाइड हो गया है, हाइड और lock दोनों हो चुका है यहाँ पे। तो यहाँ पे आपको काफ़ी ऑप्शन मिल जाएंगे। आप फाइल को अनप्रोटेक्ट कर सकते हैं, फोल्डर को अनप्रोटेक्ट कर सकते हैं, हाइड कर सकते हैं फोल्डर को, अपना फोल्डर को हाइड और lock कर सकते हैं। फोल्डर में यहाँ पे आपको मिल जाएगा, आपको password ही लगा सकते हैं सिंपल, सिंपल आप उसको हाइड रख सकते हैं। काफ़ी ऑप्शन यहाँ पे मिल जाएंगे जो आप करना चाहते हैं कर सकते हैं। मान लीजिए मैं यहाँ पे फोल्डर को अनप्रोटेक्ट करता हूँ तो फाइल पे कोई फोल्डर नहीं रहेगा। अगर हाइड रखता हूँ सिंपल तो यहाँ से देखो फोल्डर मेरा हाइड हो चुका है। अगर मैं lock रखता हूँ तो यहाँ पे सिर्फ lock लगा रहेगा, password हमारे यहाँ पे मांगेगा। इसके बाद आपसे यहाँ पे देखिए ऑप्शन मिलता है जो कि मेरा रिस्ट्रिक्ट करेगा कि यहाँ पे रीड ओनली कर सकते हैं हम, इसको फाइल को कोई इसमें डिलीट नहीं कर सकते, रीड कर सकते हैं सिर्फ। इसके बाद हाइड एंड lock का मिलेगा ऑप्शन, साथ में password सेट करने का ऑप्शन मिलेगा। यहाँ पे password दे सकते हैं, password आप मास्टर भी सेलेक्ट कर सकते हैं या फिर अपनी तरफ से कोई कस्टम password भी आप सेट कर सकते हैं यहाँ पे। इसके बाद देखिए काफ़ी ऑप्शन मिल जाएगा यहाँ पे, तो आपको जो यहाँ पे कर सकना है कर सकते हैं। आप यहाँ पे हाइड कर सकते हैं फोल्डर को। अगर देखिए यहाँ पे अगर आप इसको ऑफ रखेंगे तो आपको सारे जो परमिशन यहाँ पे ऑफ रहेंगी, अगर ऑन रखेंगे तभी आपका फोल्डर हाइड रहेगा या फिर उसमें lock रहेगा या password लगा रहेगा। तो मैं वन बाई वन एक्सप्लेन कर देता हूँ। यहाँ पे देखिए password लगाना है अगर आपको, तो password यहाँ पे सिलेक्ट करता हूँ। जो यहाँ पे अगर मास्टर password रखना है तो मास्टर रख सकते हैं, अदरवाइज आप चूज भी कर सकते हैं कोई दूसरा password. इसके बाद आपको ओके करना है। ओके करने के बाद देखिए password सेलेक्ट हो गया है। मैं मिनिमाइज करता हूँ और उसको ओपन करने की कोशिश करता हूँ। ओपन करने के बाद देखिए यहाँ पे password मांगता है, तो यहाँ पे आपको राइट password जो आपने सेलेक्ट किया है वही देके आप उसको ओपन कर सकते हैं। अदरवाइज कोई यूजर आपका यहाँ पे आएगा और password देगा तो इसका यहाँ पे ओपन नहीं होगा जब तक वो करेक्ट password यहाँ पे नहीं डालेगा। तो मैं यहाँ पे करेक्ट password डाल के ओके करता हूँ। देखिए यहाँ पे फाइल मेरी ओपन हो गई है। तो इस तरीके से आप password भी सेट कर सकते हैं, चाहे इसको आप हाइड भी कर सकते हैं। तो यहाँ पे आपकी मर्जी है आपको क्या लगाना है, अपने फोल्डर फाइल को, फाइल में क्या परमिशन लगानी है, उसको हाइड करना है, lock करना है, क्या करना है, इसको आपको ऑफ कर सकते हैं। इस तरीके से आप बहुत सारी फाइल्स एक एक तरह से मतलब कितनी भी फाइल आप यहाँ पे lock कर सकते हैं एक ही टाइम पे, एक ही टाइम पे उनको अनलॉक भी कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैं दूसरी फाइल ऐड कर लेता हूँ। ऐड का ऑप्शन जाके मैंने एक फाइल और ऐड कर लेता हूँ अपनी स्क्रीन से, जो कि मेरी है यहाँ पे एक डॉक फाइल है, उसको मैं यहाँ पे ओपन कर लेता हूँ। अब देखिए ओपन करने के बाद डायरेक्ट में देखिए क्या लगा यहाँ पे, hide and lock by default. तो अभी वो हाइड हो चुकी है फाइल मेरी। इसको देखिए मैं यहाँ पे अनप्रोटेक्ट करता हूँ या रीड ओनली करता हूँ। देखिए मेरी फाइल यहाँ पे आ चुकी है वापस। इसके बाद देखिए आप कोई भी परमिशन सेट करना चाहते हैं कर सकते हैं ईजिली अपनी।
आप चाहे फाइल को लॉक कर सकते हैं, रीड ओनली बना सकते हैं, कोई इसमें फाइल डिलीट नहीं कर सकता यहाँ से। अगर आप जो परमिशन आप यहाँ पे सेट करेंगे वो आपकी यहाँ पे सेट हो जाएगी। तो इस तरीके से आप इस ऐप का यूज करके अपनी फ़ाइल फोल्डर को लॉक कर सकते हैं या फाइल फोल्डर को हाइड कर सकते हैं या हाइड अनलॉक दोनों कर सकते हैं या फिर सिर्फ उस पर रीड ओनली परमिशन लगा सकते हैं कि पर्सन उसको सिर्फ रीड कर सकता है, ना ही उस फाइल का नेम चेंज कर सकता है, ना इस फाइल को डिलीट कर सकता है, सिर्फ ओनली उसको रीड कर सकता है। इस तरीके से काफ़ी परमिशन का ऑप्शन आपको पे मिल जाएगा। तो इस तरीके से आप, आप अपने फोल्डर को, फाइल को ईजिली लॉक कर सकते हैं, उसको हाइड भी कर सकते हैं। तो आज की वीडियो मैंने आपको तीन तरीके बताए हैं कि कैसे आपको अपनी फाइल फोल्डर को लॉक करना है या फिर उसको हाइड करना है। सब कुछ जानकारी मैंने आपको इस वीडियो में दे दी है। तो दोस्तों आपको आज की वीडियो कैसी लगी, वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, चैनल पर फर्स्ट टाइम चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। Thank you.